दोस्तों ये स्वागत करते हैं आपके अपने YouTube channel fantasy tricks पे। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मुल्तान सुल्तान वर्सेस लाहौर कलंदर्स के बीच में क्वालिफायर मैच खेला जाएगा उसकी। इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना, आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं एक एकदम बेहतरीन स्टैट्स बताने वाला हूँ आपको, जो आपको ना स्मॉल लीग्स और ग्रैंड लीग बनाने में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो दोस्तों इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना। ये मैच मुल्तान सुल्तान वर्सेस लाहौर कलंदर्स के बीच में खेला जाएगा। दोनों पीएसएल की सबसे तगड़ी टीम है, तो एकदम स्ट्रॉन्ग टीम है दोनों ही इस पीएसएल की। मैं आपको बता दूं कि टीम ओवरव्यू की बात करेंगे तो मुल्तान सुल्तान जो मोहम्मद रिजवान इस टीम की लीड करते हैं, कैप्टन है, दस मैचेस में नौ मैचेस जीते हैं। मतलब कितना कंसिस्टेंस परफॉर्मेंस करती आ रही है टीम, आपको समझ आया ही होगा। अब लाहौर कलंदर्स की बात करेंगे, दस मैचेस में छः मैचेस जीते हैं, चार मैच हार चुके हैं। शाहीन शाह अफरीदी इस टीम के यहाँ पर कैप्टन है। देखो जब से ये टीम तब तक स्ट्रांग थी इस पीएसएल में, तब तक यहाँ पर राशिद खान जो थे वो इस टीम में थे, लेकिन अब नेशनल ड्यूटी मतलब बांग्लादेश के खिलाफ उनकी सीरीज़ है तो राशिद खान क्वालिफायर मैच में भी नहीं है। तो वहाँ पर थोड़ा सा यहाँ पर देखा जाए तो यहाँ पर वीक टीम है, ठीक है। मुल्तान सुल्तान के अगेंस्ट अगर खेल रही है तो अगर राशिद खान नहीं है तो ज़्यादा से ज़्यादा इनके ज़्यादा चांसेस बनते हैं। लेकिन फवाद अहमद जो 40 साल के एक एक्सपीरियंस प्लेयर है वो भी गेम को बदल सकते हैं दोस्तों। ऐसा नहीं कि राशिद खान नहीं है। और पिछले मैच में फवाद खान ने यहाँ पर लगभग तीन विकेट यहाँ पर ले चुके, दो विकेट ले चुके थे, ठीक है। तो देखने बहुत मज़ा आएगा ये मैच, ठीक है। और ग्रैंड लीग के लिए आज से बहुत ही बेहतरीन मैच है आज खेलने के लिए। अब पिच रिपोर्ट्स की बात करूँगा तो ये मैच खेला जाएगा यहाँ पर गद्दाफी स्टेडियम लाहौर के मैदान में। यहाँ पर बैट्समैन को ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प मिलता है दोस्तों, बॉलर्स के थोड़ा सा कम हेल्प मिलता है, ज़्यादा से ज़्यादा पेसर्स को विकेट्स मिल सकते हैं, ठीक है। गदाबी गद्दाफी स्टेडियम जो है लाहौर का, वहाँ पर बैट्समैन ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा स्कोर करते हैं। मतलब जो भी टॉस जीतेगा पहले बैटिंग करने को यहाँ पर देखेगा और बैटिंग करते हुए अच्छा सा 190 यहाँ पर देखा जाए तो एवरेज स्कोर है, आपने देखा ही होगा। इस पीएसएल में भी लगभग 180, 170, 190 ऐसा ही स्कोर जा रहा था। तो इस क्वालिफायर मैच में भी ऐसा ही देखने को मिल सकता है हमें। देखिए सत्ताईस मैचेस खेले गए, पंद्रह फर्स्ट बैटिंग करते हुए जीते हैं और सेकंड बैटिंग करते हुए बारह ही जीते। अब प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन की बात करूंगा मुल्तान सुल्तान वर्सेस लाहौर कलंदर्स के बीच में, तो मुल्तान सुल्तान के यहाँ पर ओपनर जो है वो है शान मसूद और मोहम्मद रिजवान। ये इस पीएसएल में सबसे ज़्यादा अगर विनिंग मिली है यहाँ पर मुल्तान सुल्तान को, तो ये दो प्लेयर्स है, उनका कंसिस्टेंस परफॉर्मेंस करता आया है। तो क्या क्वालिफायर्स मैच में ऐसा हो सकता है कि ये दोनों भी फिर से यहाँ पर अच्छी परफॉर्मेंस दे के आएगी? देखिए मैं बताता हूँ आपको, जो नॉकआउट्स मैचेस होते हैं ना, क्वालिफायर, सेमीफाइनल्स, फाइनल्स, वहाँ पर जो हम सोचते हैं उससे थोड़ा सा अलग होता है। इसलिए मैं क्या बोला कि आपको यहाँ पर ग्रैंड लीग खेलने में बहुत मज़ा आएगा स्मॉल लीग से ज़्यादा, क्योंकि अगर आप इनको कैप्टन वाइस कैप्टन कर दे तो क्या पता ये पहले ही ओवर में जीरो पे या फिर पाँच छः रन पे भी आउट हो सकते हैं। क्वालिफायर मैच है दोस्तों, दोनों भी टीमें तगड़ी है, दोनों भी टीमें का मकसद एक ही होता है, वो है जीतना।
तो ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस है दोस्तों कि मुझे लग रहा है कि भाई इनको फ्लॉप भी होने के ज़्यादा चांसेस है दोस्तों, ठीक है। तो आप ग्रैंड लीग में ज़्यादा से ज़्यादा आप इनको ड्रॉप कर सकते हो। स्मॉल लीग में देखो रिस्क हो जाएगा। अगर देखिए मोहम्मद रिजवान तो बहुत ही एक्सपीरियंस प्लेयर है, लेकिन शान मसूद पे थोड़ा सा आपको अगर यहाँ पर लेना है रिस्क तो आप ले सकते हो। शान मसूद की बात करूँगा, इस पीएसएल में दस मैचेस में चार सौ सत्तावन रन बना चुके हैं पैंतालीस के एवरेज के साथ। और लाहौर कलंदर्स के खिलाफ सात मैचेस में दो सौ छियालीस रन, पैंतीस का इस प्लेयर का एवरेज है, बहुत ही बेहतरीन खेलता है इस टीम के खिलाफ। अब मोहम्मद रिजवान की बात करेंगे, दस मैचेस में चार सौ नवासी रन, अड़सठ का एवरेज है लाहौर कलंदर्स के खिलाफ। मतलब आगे के टीम में शाहीन शाह अफरीदी और हैरिस रऊफ जैसे प्लेयर्स होते भी ये प्लेयर बहुत ही अच्छा खेलता है और इस टीम के खिलाफ आठ मैचेस में दो सौ सत्रह, इकतीस का एवरेज है, हर मैच में इकतीस रन बनाता है लाहौर कलंदर्स के यहाँ पर खिलाफ। तो आपके लिए बहुत ही अच्छा चॉइस होता है। ग्रैंड स्मॉल लीग में तो इनको बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं कर सकते दोस्तों आप। अगर आप ड्रॉप किया इनको और बाकी लोगों का ये सिर्फ कैप्टन और वाइस कैप्टन होगा। अगर टीम में है ना आज के मैच में अपोनेंट के खिलाफ, तो आपको ये दोनों कैप्टन और वाइस कैप्टन ही होंगे। अगर ये चल गए मतलब आपके इनको डेढ़ गुना यहाँ पर पॉइंट्स मिल सकते हैं। तो आप यहाँ पर सोचिए कि ज़्यादा से ज़्यादा टीम में रखिए। अगर कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं बनाना है आपको मत रखना, लेकिन ग्रैंड लीग में इन दोनों को ड्रॉप ज़रूर कर लेना, ठीक है। इन दोनों को आप ड्रॉप कर सकते हो दोस्तों, ये ध्यान में रखना है आपको। रिले रूसो नौ मैचेस में एक सौ पचानवे रन, बत्तीस का एवरेज है इस बी बी पी एस एल में, और इस टीम के खिलाफ बारह मैचेस में दो सौ पैंतालीस रन बन बना चुके हैं चौबीस के एवरेज के साथ। पिछले मैच में इनको बहुत ही मतलब बैटिंग ही नहीं दिया था। वो क्यों नहीं दिया था? क्योंकि मोहम्मद रिजवान यहाँ पर चाहते थे कि हर एक बैट्समैन को मौका मिल जाए, मतलब फॉर्म में आए क्वालिफायर से पहले। तो इस मैच में जो बैटिंग ऑर्डर है वही बैटिंग ऑर्डर से यहाँ पर मुल्तान सुल्तान आज खेलने को देख सकती है, ठीक है। तो ये ध्यान में रखना है। और टीम के खिलाफ चौबीस का एवरेज है। रिले रूसो बहुत ही अच्छा, और ये पीएसएल में, सिर्फ पीएसएल में नॉकआउट मैचेस में भी बहुत अच्छा खेलता है ये प्लेयर। तो अगर आप ग्रैंड लीग में इनको ड्रॉप किया है ना इन दोनों को, तो इनको कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। स्मॉल लीग में इनको कैप्टन वाइस कैप्टन प्लेयर नहीं है, आपको बता दूं, लेकिन अगर ग्रैंड लीग की बात करेंगे तो इनको आप कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। खुशदिल शाह और टिम डेविड, ये दोनों हार्ड हिटर बैट्समैन है मिडल ऑर्डर। जो भी देखिए पीएसएल में जो मुल्तान सुल्तान की सक्सेसफुल क्यों है बताता हूँ आपको कि जो इनके जो ओपनर्स है वो तो चलते ही चलते हैं, लेकिन जो मिडल ऑर्डर में जो खुशदिल शाह और टिम डेविड है ना, वो भी जब मोहम्मद रिजवान और शान मसूद नहीं चलते थे तो ये दोनों बहुत अच्छा प्रदर्शन करते थे अपने टीम के लिए, बॉलिंग से भी और बैटिंग से भी। खास करके टिम डेविड अपनी बैटिंग से बहुत अच्छा खेले इस बीबीएल में, ठीक है। तो आपके लिए ये बेहतरीन यहाँ पर टीम है। आज ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस है कि मुल्तान सुल्तान जीतेगी, लेकिन आप रिकॉर्ड्स की बात करेंगे तो इन दोनों को कब रखना है मैं आपको बताता हूँ।
अगर मुल्तान सुल्तान की पहली बैटिंग आई तो इन दोनों को आपको आग बन के अपनी टीम में रखना ही रखना है। और कैप्टन वाइस कैप्टन सिर्फ खुशदिल शाह है, टिम डेविड को मत रखना। आपको कैप्टन वाइस कैप्टन सिर्फ खुशदिल शाह को करना है, सिर्फ अगर पहले, पहले बैटिंग करती है। अगर सेकंड बैटिंग करती है टीम तो आप इन दोनों में से एक को ड्रॉप कर सकते हो और कैप्टन वाइस कैप्टन बिल्कुल भी मत बनाना। अगर पहले बैटिंग करती है मुल्तान सुल्तान तो ही आपको खुशदिल शाह को कैप्टन बनाना है और अगर टिम डेविड को सिर्फ रखना है। खुशदिल शाह की बात करेंगे, दस मैचेस में एक सौ इक्कीस रन, चौबीस का एवरेज है, पाँच विकेट। हेड टू हेड की बात करेंगे तो सात मैचेस में एक सौ बावन रन, पचास का एवरेज है इस टीम के खिलाफ खुशदिल शाह का। मतलब हर मैच में पचास रन करता है ये बंदा लाहौर कलंदर्स के खिलाफ। तो आपके लिए बेहतरीन यहाँ पर बैटिंग ऑप्शन है ये आपके लिए। इसलिए मैं बोलता हूँ जब पहले बैटिंग करता हो तो इनको ज़रूर रख लेना। टिम डेविड की बात करेंगे, दस मैचेस में दो सौ इक्यावन रन, इकतालीस का एवरेज है, एक विकेट ले भी चुके हैं। बॉलिंग बैटिंग की बात करें तो अभी तक नहीं किया है, लेकिन ये प्लेयर एकदम स्फोटक बल्लेबाज है, आपको बताने की ज़रूरत नहीं है ये, ठीक है। तो ये आपके लिए अच्छा पिक रहेगा। अब ग्रैंड लीग में मैंने क्या बोला था कि भाई स्मॉल लीग में मैंने क्या किया, जब पहले बैटिंग करते हैं तो दोनों को रखना है, सेकंड बैटिंग करते हैं तो इन दोनों में से एक को ड्रॉप करना है, एक को लेना है। ज़्यादा से ज़्यादा आपको खुशदिल शाह को लेना पड़ेगा क्योंकि ये ऑलराउंडर बॉलिंग से नहीं तो बैटिंग से काम करेंगे या फिर बैटिंग से नहीं तो बॉलिंग से काम करेंगे। ग्रैंड लीग में इन दोनों को ज़रूर ट्राई कर लेना। जिस, जिस ग्रैंड लीग में अगर इनको कैप्टन वाइस कैप्टन कर रहे दोस्तों तो उस टीम में आपको मोहम्मद रिजवान या फिर शान मसूद में से दोनों को एक को ड्रॉप करना ही पड़ेगा, ये भी ध्यान में रखना है आपको। अब आमिर या आजमत जो तीन मैचेस में चार रन बना चुके हैं, इतना अच्छा रिकॉर्ड नहीं है, इस प्लेयर को आप बिल्कुल भी ड्रॉप कर सकते हो, स्मॉल लीग का भी प्लेयर नहीं है ये। डेविड विले आपके लिए अच्छा प्लेयर है ग्रैंड लीग का, ठीक है। ग्रैंड लीग में इनको ज़रूर ट्राई कर लेना। डेविड विले का क्या है, एक्सपीरियंस प्लेयर है, इकतीस इनका एज है और छः मैचेस में अट्ठाईस रन बना चुके, दस विकेट ले चुका है। डेथ में बॉलिंग करता है, ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट है डेथ में, नॉकआउट स्टेजेस में डेथ में जो बॉलिंग करता है ना दोस्तों, वो आपके लिए सबसे बेस्ट पिक रहेगा captain vice captain grand league के लिए भी और स्मॉल लीग के लिए भी। देखिए इनको ग्रैंड लीग में सॉरी डेथ ओवर्स में ये दो ओवर करता है बंदा, तो आपके लिए अच्छा कैप्टन वाइस कैप्टन भी स्मॉल लीग के लिए भी है दोस्तों, ऑफकोर्स स्मॉल लीग के लिए भी है, क्योंकि डेथ में नॉकआउट स्टेजेस में बहुत कुछ हो सकता है, बहुत कुछ। इनको दो ओवर में लास्ट के तीस चालीस भी रन मार सकते हैं और यही बंदा दो ओवर में ना आपको तीन या चार विकेट्स भी लेके जा सकता है। एक नॉकआउट में ऐसा होता ही होता है, ये ध्यान में रखना है। स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन बिल्कुल नहीं है, लेकिन टीम में रख सकते हो। आसिफ अफरीदी ये प्लेयर तीन मैचेस में चार विकेट ले चुका है, लेकिन नॉकआउट स्टेज में यहाँ पर मतलब क्वालिफायर आज के मैच में इतना अच्छा चॉइस नहीं है जितना ये पिछले मैचेस में था, ठीक है। ये यहाँ पर पावर प्ले में बॉलिंग करता था, लेकिन अब देखिए कि यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा इनके अगेंस्ट कौन रहेगा, अब फ़खर ज़मान रहेगा बैटिंग के लिए, तो ये आपके लिए अच्छा पिक नहीं है आज के लिए, ठीक है। रुमान रईस आपके लिए अच्छा पिक है, चार मैचेस में दो विकेट ही है, छः मैचेस में दस विकेट ले चुका है इस टीम के खिलाफ, लेकिन आज इनको बहुत ज़्यादा इग्नोर करेंगे लोग, कम सिलेक्टेड परसेंटेज भी रहेगा, तो आपके लिए अच्छा मौका है कि स्मॉल लीग में अगर इनको लिया और अगर ये चल गया तो आप वन साइडेड जीत सकते हो, क्योंकि ऐसा प्लेयर ही है ये रुमान रईस, आपके लिए अच्छा चॉइस है। स्मॉल लीग में आज ना ज़रा थोड़ा सा ज़रूर रखना, आप थोड़ा सा रिस्क लीजिए आज के मैचेस में, रुमान रईस आज टीम में ज़रूर रख लेना। इमरान ताहिर और ढहानी के बीच में अगर इमरान ताहिर पहले बॉलिंग करते हैं तो इनको आप ड्रॉप करेंगे, ठीक है, लेकिन अगर सेकंड बॉलिंग आएगी इनकी तो आपको इमरान ताहिर रखना है और captain vice captain grand league के लिए है, स्मॉल लीग में मत करना, ठीक है। इमरान ताहिर पहले बॉलिंग करेंगे ड्रॉप कीजिए, लेकिन अगर सेकंड बॉलिंग करते हैं तो आपके लिए अच्छा प्लेयर है। दस मैचेस में इस पी एस एल में सोलह विकेट ले चुका है और हेड टू हेड बॉलिंग की बात करें तो सात मैचेस में नौ विकेट ले चुके हैं, ठीक है। शाहजमाद शाहनवाज दहानी ये आपके लिए अच्छा प्लेयर है, इनको ड्रॉप मत करना क्योंकि ये प्लेयर ना इतनी अच्छी बॉल डालता है कि अनप्लेएबल बॉल डालता है ये प्लेयर और बहुत ही अच्छी यहाँ पर फॉर्म में है, तो आपको ना इनको ड्रॉप मत करना। आप इमरान ताहिर को ड्रॉप कर सकते हैं अगर पहले बॉलिंग आई तो, लेकिन शाहनवाज दहानी को ज़रूर रख लेना आपको, ठीक है, ये ध्यान में रखना है। अब लाहौर कलंदर्स की बात करेंगे तो फ़खर ज़मान और शोएब अख्तर मुझे लगता है कि ओपनिंग करेंगे हर एक मैच में। यहाँ पर फ़खर ज़मान के साथ यहाँ पर अब्दुल शफीक या फिर कोई दूसरे आते हैं, लेकिन शोएब अख्तर बहुत ही अच्छा यहाँ पर प्लेयर है आपके लिए। और सबसे इम्पोर्टेंट बात आज के मैच में कि फ़खर ज़मान के लिए बहुत ही आपके लिए अच्छा पिक रहेगा, captain vice captain grand league भी और स्मॉल लीग के लिए भी। देखिए आज के मैच में सबसे इम्पोर्टेंट प्लेयर रहेंगे लाहौर कलंदर्स के, जो कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए बहुत ही बेहतरीन है, वो है फ़खर ज़मान, यहाँ पर जो मोहम्मद हफीज़ और शाहीन शाह अफरीदी, ये तीन चार प्लेयर्स हैं जो आपके लिए बेहतरीन हैं। फ़खर ज़मान की बात करूँगा, दस मैचेस में सात सौ इक्कीस बावन का एवरेज है इस पी एस एल में, टीम के खिलाफ इकतालीस रन बना चुके हैं, ग्यारह मैचेस में चार सौ इकसठ रन है। और शोएब अख्तर की बात करेंगे तो इस टीम के खिलाफ उन्नीस का ही एवरेज है। आप शोएब अख्तर को स्मॉल लीग में ड्राप करना, ग्रैंड लीग में ज़रूर रख लेना। कैप्टन वाइस कैप्टन प्लेयर सिर्फ इन दोनों में फ़खर ज़मान है। केम गुलाम और फिलिप साल्ट, ये दोनों में से आपको ना आज थोड़ा सा रिस्क ले रहे हो फोर मेम्बर का लीग, तो फिलिप साल्ट आपके लिए अच्छा प्लेयर हो सकता है, ठीक है। विकेट कीपर के सेशन में आता है, वहाँ से भी पॉइंट दे सकता है और बैटिंग से भी। तो मुझे लगता है कि अगर ये दोनों भी फ्लॉप हो जाते हैं तो फिलिप साल्ट का ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा यहाँ पर बैटिंग आ सकता है। लेकिन अगर फिलिप साल्ट ओपन आते हैं तो आपके लिए इनको आग बंद करके आपको ड्रॉप करना है, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर क्या लाइनअप आती है उसके बाद ही मैं टेलीग्राम चैनल पर बता देता हूँ, तो टेलीग्राम चैनल पर ज़रूर जुड़े रहना, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहाँ पर जाइए। फिलिप साल्ट ओपनर आते हैं तो ड्रॉप करना, अगर नीचे आते हैं तो आपके लिए अच्छा पिक रह सकता है और आपका एक जो बोलते हैं ना डिफरेंशियल पिक हो सकता है फिलिप साल्ट।
कामरान गुलाम पिछले मैच में अच्छा तो खेल रहे थे लेकिन बीच में आउट हो गए। दस मैच में दो सौ चौंतीस, छब्बीस का एवरेज है, टीम के खिलाफ बयालीस का एवरेज है। तो टीम के खिलाफ तो बहुत ही बेहतरीन यहाँ पर इनका रिकॉर्ड है। तो आपके लिए अच्छा पिक है आज के मैच के लिए। स्मॉल लीग में टीम में ज़रूर रखना, कैप्टन वाइस कैप्टन बिल्कुल भी मत बनाना दोस्तों। मोहम्मद हफीज़ को आप कैप्टन वाइस कैप्टन बनाते बना सकते हो। फ़खर ज़मान, मोहम्मद हफीज़, ये दो प्लेयर्स है आपके लिए बेस्ट पिक रहेंगे। दस मैच में दो सौ छब्बीस, अट्ठाईस का एवरेज है और तीन विकेट ले चुका है इस पीएसएल में। टीम के खिलाफ नौ मैच में दो सौ इक्यासी, पैंतीस का एवरेज है। मतलब आप देखेंगे तो मोहम्मद हाफिज़ जो है वो बहुत ही अच्छा चॉइस है। आपको मैं बता दूँ खुशदिल शाह इनको ज़्यादा से ज़्यादा आउट कर सकते हैं। मतलब कि आपको अगर कैप्टन इनको बनाना है तो खुशदिल शाह को आपको ड्रॉप करना है, या फिर खुशदिल शाह वहाँ पर कैप्टन करते हैं तो इनको ड्रॉप करना है, क्योंकि इनका इनके खिलाफ बहुत ही ख़राब रिकॉर्ड है। लेफ्ट आर्म स्पिनर्स के खिलाफ मोहम्मद हाफिज़ का इतना अच्छा रिकॉर्ड नहीं है दोस्तों, ठीक है। और मोहम्मद हाफिज़ के ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस बनते हैं आज के मैच में खेलने के, तो इनको captain vice captain small league में भी कर सकते हो आप, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा अगर आप सेफ जाना चाहते हो बहुत ही, तो आप ना मोहम्मद हफीज़ को भी कर सकते हो, ठीक है। हैरी ब्रुक जो सात मैचेस में दो सौ आठ उनहत्तर का एवरेज है यहाँ पर लगभग। हैरी ब्रुक इस पीएसएल में बहुत ही अच्छा खेले हैं, दो तीन पारियाँ इन्होंने बहुत ही अच्छी खेली है, मतलब बहुत यहाँ पर धोया है इन्होंने। लेकिन क्या यहाँ पर आज के मैच में क्वालिफायर्स के मैच में ये अच्छा खेलते, जैसे कि वहाँ पर टिम डेविड और खुशदिल शाह है ना, वही यहाँ पर हैरी ब्रुक और डेविड वीज़ा है आपके लिए एकदम स्फोटक बल्लेबाज। तो इन दोनों को कब ट्राई करना है अगर इनकी टीम पहले बैटिंग करती है। वैसे ही मैंने कब बताया था मुल्तान सुल्तान का, वैसा ही इधर आपको करना है। और डेविड वीज़े तो भाई बॉलिंग से भी आपको पॉइंट दे सकते हैं। तो हैरी ब्रुक और डेविड वीज़े से ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा पिक मेरे लिए आज का डेविड वीज़े है। बहुत लोग इनको खरा कम यहाँ पर लेने को देखेंगे, लेकिन आज का ना डिफरेंशियल पिक इस टीम का होगा डेविड वीज़ा, ये ध्यान में रखना है। शाहीन शाह अफरीदी, हैरिस रऊफ, फवाद अहमद और जमान खान, ये बैटिंग यहाँ ये बॉलिंग यहाँ पर अटैक है यहाँ पर लाहौर कलंदर्स का और एकदम बेहतरीन है। तो ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर चांसेस भी ये भी होते हैं कि मुल्तान सुल्तान का जो बैटिंग ऑर्डर है वो यहाँ पर इस बॉलिंग अटैक के सामने फेल हो, हो सकता है। तो अगर आप इन यहाँ पर एक टीम में ज़रूर ऐसे दो तीन टीमें बनाना, कैप्टन वाइस कैप्टन इन्हीं प्लेयर्स को बनाना जो लाहौर कलंदर्स के यहाँ पर बॉलर्स है, तो उनका ना जो बैटिंग ऑर्डर है थोड़ा सा कम करके, मतलब सात प्लेयर्स इनके लेना है आपको और चार प्लेयर्स मुल्तान सुल्तान, ऐसे दो तीन टीम्स ज़रूर बनाना आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिल सकती है। और head to head team records की बात करेंगे तो नौ मैचेस खेले गए, पाँच मुल्तान ने जीते हैं, चार लाहौर ने जीते हैं। कैप्टन वाइस कैप्टन चॉइसेस आपके लिए सेफ कैप्टन वाइस कैप्टन को है मोहम्मद रिजवान, शान मसूद, फ़खर ज़मान और शाहीन शाह अफरीदी। और रिस्की कौन है? के गुलाम, डेविड विले, इमरान ताहिर, डहानी और रुमान रईस, ये ध्यान में रखना है आपको। और स्मॉल लीग की टीम बा-, की बात करूंगा तो स्मॉल लीग की टीम मेरी ये रहेगी आज, ठीक है। कैप्टन मेरे यहाँ पर रिजवान है और वाइस कैप्टन फ़खर ज़मान है। आप ना इन दोनों को यहाँ पर रिवर्स भी कर सकते हो, ठीक है। बहुत लोगों का आज का ज़्यादा से ज़्यादा स्मॉल लीग में यही होने वाला है, कैप्टन वाइस कैप्टन हर एक ओपोनेंट के सामने। तो आपके लिए ग्रैंड लीग ना खेलना बहुत ही यहाँ पर आज के लिए ईजी है, तो आप ग्रैंड लीग में ज़्यादा से ज़्यादा देख सकते हो, ठीक है। छः प्लेयर्स लाहौर के लिए है, पाँच प्लेयर्स मुल्तान के। बॉलिंग की सेक्शन में फवाद अहमद, शाहीन शाह अफरीदी, हैरिस रऊफ, ताहिर और ढवानी है, ठीक है। और मोहम्मद हफीज़ और विले ये मेरे ऑलराउंडर के सेक्शन में रहेंगे, ठीक है। और बैटिंग के सेक्शन में गुलाम, जमान और डेविड है, ठीक है। तो आज ये इसमें कोई चेंजेस होते हैं तो फाइनल टीम मैं टेलीग्राम चैनल पर दूंगा, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ पर जुड़े रहिए। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्प रहा होगा। इस वीडियो से आपको थोड़ी सी भी अगर हेल्प मिली होगी तो प्लीज़ मेरे वीडियोज़ को ना लाइक ज़रूर करना, ठीक है, सब्सक्राइब भी ज़रूर करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी ज़रूर करना। यही इन्फॉर्मेशन उनको भी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल आएगी, तो प्लीज़ शेयर ज़रूर करना, सब्सक्राइब करना और लाइक भी ज़रूर कर देना। तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।